नमस्कार दोस्तों, मैं विनय सिंह एक बार फिर स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल मनी मैटर्स में। आज के इस वीडियो में मैं आपको Equity mutual funds के बारे में बताऊंगा। एक्चुअली mutual funds क्या है और Equity mutual funds उसमें क्या है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से मेरा निवेदन है, यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक्चुअली सबसे पहले तो mutual funds के ऊपर बात करेंगे। तो mutual funds जैसा कि आप सब जानते हैं एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके ज़रिए आप शेयर मार्केट में डायरेक्ट एंट्री करते हैं। ये इसको इनडायरेक्ट एंट्री भी बोल सकते हैं। डायरेक्ट एंट्री तो आपको एक डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा, पर Equity mutual funds जो होते हैं उनका प्रॉपर एक्सपोजर जो होता है वो इक्विटी में ही होता है। आपको पता है कि भारत एक बहुत तेज़ी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है और इसके लिए भारत को, भारत सरकार को जो है पैसे की ज़रूरत पड़ती है। इसमें कंस्ट्रक्शंस करने के लिए, रेल बनाने के लिए, पुल और जो भी मकान वगैरह है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर्स है उसके लिए। तो ये सब कहाँ से आता है, तो ये सोचने वाली बात है। अगर आप पैसा निवेश करेंगे तो वही पैसा इनडायरेक्ट तौर पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जाता है, जिससे कि ये जो भी ऊपर बताए गए हैं वो कंस्ट्रक्शंस होते हैं। और ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि आप mutual funds या सेविंग के ज़रिए भारत सरकार की और अपने देश की तरक्की में भागीदार बनते हैं। तो चलिए mutual funds में Equity mutual funds के क्या है ये बताता हूँ। Equity mutual funds जैसा कि नाम से आपको पता चल रहा है, ये वो फंड होते हैं जो इक्विटी और इक्विटी से संबंधित इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उन्हीं में इसका पैंसठ या उससे अधिक हिस्सा लगा होता है, निवेश उसमें किया जाता है। Equity mutual funds जो होते हैं लॉन्ग टर्म में ये वेल्थ क्रिएट करते हैं और इनके शानदार जो इनके रिटर्न्स होते हैं। और यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि ये जो भी इसमें investment होता है इक्विटी में, तो इक्विटी शेयर मार्केट में निवेश करना होता है। पर ये सबसे बढ़िया चीज़ है कि अगर आपको शेयर मार्केट का ज्ञान नहीं है या फिर आपके पास टाइम नहीं है शेयर मार्केट में पैसा लगाने और उसको समझने के लिए, तो सबसे बेटर वे वे है कि आप Equity mutual funds में पैसा लगा दें। और Equity mutual funds में जो पैसा लगता है वो डायरेक्ट शेयर मार्केट में ही लगता है और वहीं पे कंपनियां खरीदी जाती हैं। अभी नेक्स्ट है कि how to Equity mutual funds work. तो ये काम कैसे करता है, जैसा कि आपको सब पता है कि कुछ mutual funds हाउस होते हैं। जैसे कि आपको अगर कुछ उदाहरण के बताएं तो एसबीआई जो है mutual funds है, इसी के साथ साथ में एचडीएफसी का mutual funds है, आईसीआईसीआई और भी कई है। वैसे तो अगर शुरुआत करते तो यूटीआई ने भारत में mutual funds का पैसे में निवेश करवाना शुरू किया था। तो यही जो कंपनियां हैं वो आपका पैसा किसी न किसी स्कीम्स के थ्रू लेती हैं और ये कई तरीके की स्कीम्स मार्केट में अवेलेबल होती हैं, जैसे जैसे कि small cap scheme, diversify scheme. पर यहाँ पे हम सिर्फ बात करेंगे Equity mutual funds की। तो Equity mutual funds में होता क्या है कि आप विभिन्न जो है कंपनी है उनके शेयरों को खरीदते हैं आप नहीं खरीदते, ये mutual funds हाउस होते हैं वो खरीदते हैं। और वो mutual funds हाउस जो उसमें शेयर में अगर कोई घाटा होता है तो आपका mutual funds की वैल्यू डाउन जाती है, और अगर आपको उसमें फ़ायदा होता है तो आपकी वैल्यू हाई हाई जाती है। तो एक्चुअली होता क्या है, Equity mutual funds होते हैं वो हाई रिस्क हाई रिटर्न वाले इक्विपमेंट है। अभी नेक्स्ट है कि किस तरीके से, तो आपको सोचना है कि लॉन्ग टर्म और स्टे ईयरली स्टे इन्वेस्टेड, मतलब है आपको लंबे समय के लिए सोचना है कि अगर आप इसमें निवेश करोगे और जल्दी से जल्दी इन्वेस्ट शुरू करना है और कंटिन्यू इन्वेस्ट करना है, ये तीन चीज़ें हैं। तो इसमें सबसे पहले है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। जैसे कि आपको पता है कि जितनी जल्दी आप शुरू करते हैं Equity mutual funds में निवेश करना और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसमें कमिटेड रहते हैं तो आपको एसआईपी सबसे अच्छा तरीका है, जिसके माध्यम से आप पावर ऑफ कंपाउंडिंग जो है उसका आपको गेन मिलता है और जो भी आप रिटर्न कमाते हैं इसमें वो री इन्वेस्टमेंट होता रहता है mutual funds में। तो इसलिए ये जो है इसमें ग्रोथ एक स्कीम होती है, ग्रोथ होती है, एक होती है डिविडेंड। डिविडेंड वाली स्कीम में आपको डिविडेंड पे आउट होता है और जो ग्रोथ स्कीम होती है वो आपको जो इन्वेस्ट आप रिटर्न कमा रहे हो वो रिटर्न दोबारा आपका मार्केट में ही लग जाता है। तो इसलिए हमेशा ग्रोथ चुननी चाहिए क्योंकि आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बनाना बनाना है। अभी है राइडिंग थ्रू वोलेटाइल मार्केट। जैसे कि आपको पता है कि Equity मार्केट जो है, मतलब कि शेयर मार्केट, अगर आप बात करें सीधी सीधी Equity मार्केट का मतलब, तो शेयर मार्केट में काफ़ी अप डाउन्स आते हैं। और अगर आपको इसी जो नीचे मैंने कर्व दिया, एक दिया है, तो कर्व में आपको दिखाई दे रहा होगा चार्ट में कि कुछ टाइम के लिए ऊपर जाता, जैसे इसमें 90 में ये एक हज़ार रुपया था और यही 99 में अपने पीक पे था, उसके बाद ये फिर डाउन आया, फिर ये ऊपर, तो ये अप डाउन मार्केट में चलते रहते हैं। पर जब आप लॉन्ग टर्म में आप निवेश करते हैं तो एक जगह देखिए 2002 में इसमें डाउन मारा है, पर फिर 2010 में ये अपने जो लाइफ टाइम हाई पे चल रहा है। तो इसी तरीके से इसमें होता है कि आप लॉन्ग टर्म में अगर ये आप इसमें इन्वेस्टेड रहते हैं तो ये आपको अच्छा पैसा बना के देते हैं। और सबसे सही तरीका है कि वोलेटाइल मार्केट बना रहा है पर आपको एसआईपी बंद नहीं करनी है, चाहे मार्केट नीचे हो चाहे ऊपर, पर आपको एसआईपी के थ्रू कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करना है। नेक्स्ट है stay invested for long term. यही बात जो कि आपको मैंने पहले बताई है, आपको पेशेंस की बहुत ज़रूरत है। आपको कई बार ऐसा लगेगा कि नहीं mutual funds में मेरा पैसा डूब रहा है या फिर मेरा जो टोटल मेरी रकम है वो नेगेटिव में चली गई है, पर आपको इस सब में पेशेंस नहीं खोना है और इसमें निवेश करना है। वैसे तो अगर लॉन्ग टर्म अगर बात बताएँ तो लॉन्ग टर्म तीन साल के लिए बोलते हैं, पर अगर आपको mutual funds में और वो भी Equity में कर रहे हैं तो कम से कम आपको दस साल तक इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए।
अब ये है advantage of equity mutual funds. इसके क्या क्या एडवांटेज हैं? तो नंबर ये mutual funds के ही पूरे एडवांटेज ही जो होते हैं वही इसमें भी एक्सपोजर होते हैं। आपको एक्सपर्ट मैनेजमेंट मिलता है। इसमें जो ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी होती है उसको पहचानने वाले फंड मैनेजर अवेलेबल होते हैं, जो कि बहुत अच्छे मतलब उनको ज्ञान होता है मार्केट का और उनकी मार्केट की मूवमेंट है उनके ऊपर उनकी नज़र भी रहती है। तो सबसे पहले तो है आपको एक्सपर्ट मैनेजमेंट मिल जाता है। दूसरा है डाइवर्सिफिकेशन। अब होता क्या है, जब शेयर मार्केट में आप पैसा से कोई शेयर खरीदते हैं तो आप एक शेयर दो शेयर खरीद सकते हैं, पर इसमें जो होता है आपका पैसा एक कंपनी नहीं है, जो मार्केट में बारह सेक्टर है तो ये बारह सेक्टर जो भी होता है उसमें डाइवर्सिफाइड करके आपका पैसा लगाते हैं। तो इसलिए आपका जिसमें कि लार्ज कैप, स्मॉल कैप और सारी टाइप की कंपनियां होती हैं जो कि फंड मैनेजर्स होते हैं और जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो चूज़ करके आपका पैसा डाइवर्सिफाई करते हैं। नंबर नेक्स्ट अगर आप बात करें लिक्विडिटी, तो होता क्या है कि कई जो शेयर्स होते हैं उसमें कम लिक्विडिटी होती है। लिक्विडिटी का यहाँ मतलब होता है कि अगर आपने कोई पैसा मार्केट में लगा रखा है तो उस पैसे को आप अगर कोई शेयर आपने ख़रीदा तो शेयर को बेचने के बाद आपके अकाउंट में पैसा आ जाना चाहिए, उसको लिक्विड बोलते हैं। तो अगर लिक्विडिटी इसमें mutual funds में बहुत ज़्यादा होती है, अगर आपने कोई mutual funds खरीद रखा है, अगर आप उसको बेचना चाहें तो दो वर्किंग डे के अंदर में, दो वर्किंग डे के आपके अकाउंट के अंदर पैसा आ जाता है। पर यहीं अगर शेयर की बात करें तो कुछ शेयर आपके बिकते ही नहीं है, अपर सर्किट या लोअर सर्किट में चले जाते हैं, तो आपके जब तक सर्किट नहीं हटता तब तक नहीं बिकते हैं। ये प्रॉब्लम आपको mutual fund में नहीं आती है। नेक्स्ट है टैक्सेशन। टैक्स जो एफिशिएंसी है, जो टैक्सेशन है इसका, तो इसमें शॉर्ट टर्म में आपको पंद्रह परसेंट का लगता है और लॉन्ग टर्म में आपको दस परसेंट का लगता है। तो शॉर्ट टर्म जो है बारह महीने से कम का पीरियड और लॉन्ग टर्म बारह महीने से अलग अधिक का पीरियड माना जाता है। इसके ऊपर भी अगर आप हम बात करें तो आपको अगर ई एल एस एस जो है इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम में अगर आप पेमेंट वो अपने अपना एक्सपोजर करते हैं तो आपको डेढ़ लाख रुपए की छूट एटी सी के अंतर्गत मिलती है। तो इसमें टैक्सेशन में भी आपको फ़ायदा है, टैक्स में भी आपको बेनिफिट मिलता है। और नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टेप टू investment, अब किस तरीके से है इन्वेस्ट करना आपको mutual fund में, तो mutual fund में दो तरीके होते हैं इन्वेस्ट करने के, कि तो आप लमसम investment कर दें और या एसआईपी के थ्रू। तो लमसम investment होता क्या है कि अगर आपके पास पैसा बहुत ज़्यादा है, दो तीन लाख रुपए है, आपने उसको एक साथ किसी स्कीम में डाल दिया तो इसको लमसम investment बोलते हैं। यही जो आपका एक एसआईपी है, सिस्टमेटिक investment प्लान जिसको बोलते हैं। अगर आपके पास पैसा ज़्यादा नहीं है तो आपके पास जितना पैसा है उसी की आप एक एसआईपी बना लीजिए और हर महीने एक छोटा छोटा अमाउंट वो आप मार्केट में निवेश कीजिए, इसमें Equity mutual funds में डालिए। तो ये अंतर होता है एसआईपी और लमसम अकाउंट investment में। अब अगर हम बात करते हैं कि आपको तरीके क्या क्या है investment करने के तो सबसे पहले तो आपको अपना रिस्क प्रोफ़ाइल अपना देखना है कि आपके पास कितना पैसा आप महीने में कमा रहे हैं, कितना आप उसमें बचा सकते हैं, उसमें कितना आपको इसमें लगाना है। उसके बाद है कि आपको सही फंड चूज़ करना है तो और अपने गोल के अनुसार इसमें आपकी मदद जो होते हैं एक्सपर्ट्स मार्केट में बैठे होते हैं, वो करते हैं। तीसरा है कि investment ऑनलाइन और ऑफलाइन, इसमें दो मोड हैं, आप की तो ऑनलाइन investment कर दीजिए या ऑफलाइन। ऑनलाइन investment करने के लिए मैंने इससे पहले पेटीएम मनी के बारे में एक वीडियो बनाया था, आप उसको देख सकते हैं। पर अगर यहाँ बात करें ऑफलाइन का, तो ऑफलाइन में के लिए आपको किसी ब्रांच में जाना होगा, बैंक में जाना होगा, वहाँ से आपको फॉर्म फिलअप करके अपनी केवाईसी वगैरह देने के बाद आप mutual funds में investment कर सकते हैं। अभी नेक्स्ट एक कैलकुलेशन शीट मैंने इधर डाली है कि जिसमें अगर एसआईपी आप करते हैं और एसआईपी अगर एक हज़ार रुपये की करते हैं तो आपको एक हज़ार में बारह से एक महीने में, एक साल में बारह हज़ार और पाँच साल में साठ हज़ार रुपये आपका जमा होता है। अगर यही बारह महीने के बारह परसेंट के रिटर्न से अगर पाँच साल का आपको मिलता है इसमें पैसा, तो लगभग बयासी हज़ार रुपये आपको मिलते हैं, जो कि साठ हज़ार के बयासी हज़ार रुपये बयासी हज़ार चार सौ छियासी रुपये मिलते हैं। यहीं अगर आपने लमसम अमाउंट अगर invest किया होता साठ हज़ार रुपये, तो वो बारह साल, बारह परसेंट के रिटर्न के हिसाब से पाँच साल बाद एक लाख पाँच हज़ार रुपये सात सौ चालीस रुपये होता। तो यहाँ देख सकते हैं लमसम में और एसआईपी में कितना अंतर है। यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा लमसम में आपको फ़ायदा है, पर आपको ये पता होना चाहिए कि साठ हज़ार रुपये आपके पास एक साथ होना चाहिए था, जो कि हर किसी के पास होना मुमकिन नहीं होता है। इसलिए एसआईपी एक बेस्ट जो है तरीका है जिसमें कि आपको मार्केट में हो रहे उतार चढ़ाव का भी आपको फ़ायदा होता है। और ये एक अंदाज़ा लगाया गया है बारह परसेंट में हो सकता है इससे आपको ज़्यादा भी मिल जाए, क्योंकि एसआईपी में जब मार्केट वोलेटाइल होता है, अप और डाउन होता है, तब आदमी कंटिन्यू एसआईपी रखता है तो उसको घाटा नहीं होता है। तो ये एसआईपी और लमसम investment में तरीका है। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपको Equity mutual fund और mutual fund दोनों के बारे में बताने की पूरी कोशिश की है और एसआईपी और लमसम investment में किसमें फ़ायदा है यही बताने की कोशिश की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चंस हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। इसी नोट पे वीडियो करते हैं वाइंड अप। Thanks.